हलो मेरे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग वेनी हाथी विलकॉम तो इस माइंड ब्लोइंग प्लाटफॉर्म फिजिक्स वाला माइनम इस उपर शुर्मा बच्चों आज हम लोग करने वाले हैं a question of trust question of trust यानि भरोसे की बात भरोसे का जब सवाल आता है तो क्या होता है ह हम किस पर भरोसा करें किस पर ना करें ठीक है यह है यह चाप्टर हम लोग पढ़ने वाले हैं इस चाप्टर को पढ़कर हमें बड़े सारे मुहावरे याद आते हैं ठीक है तो चलो हम लोग चाप्टर को जो है वो देखते जाते हैं उसका चोड़ा सा माइंड माप कर लेत यह कैसा चोर है यह कैसा चोर है जो साल में सिरफ एक बार चोरी करता है और कैसे चोरी करता है इतना जो है वो चोरी कर लेता है कि पूरा 12 महीने चले इसे किताबी पढ़ने का बहुत शौक है ठीक है वेरी रेर और एक्सपेंसिफ किताबी यह खरीता है उन्हें पढ़ता है ठ के घड़ा समाथ है काम भी वहीं करता है जादी नहीं होई इसके एंमर से तुर थीक रहता है लेगिन इसको कभी-कभी आ Пव हे फीवर बहुत important है यहां पर हे फीवर का मतलब होता है बच्चों जिसमें कभी-कभी क्या होता है मौसम के हिसाब से किसी परसन को अलर्जी हो जाती है जिसमें परसन को sneezing यानि की छीके बहुत आती है ठीक है किसी-किसी को flowers की वज़े से आती है किसी flower को सूंग कर particularly हे फीवर इसलिए कहा जाता है क्योंकि बेसिकली जब यह सीजन होता है जब हम लोग हार्वेस्टिंग करते हैं क्रॉप्स की तो उस टाइम पर जैसे हम लोग उनकी जब विनोइंग वगयरा करते हैं तो च्छोटे-च्छोटे दाने नाक में चले जाते किसी को बहुत छीके जाती है इसलिए फीवर यहां कहा गया यह बहुत इंपोर्टन है इस चाप्टर में ठीक है इसको है ऐसी चीजों कर जो है इसको छीके आनी शुरू हो जाती है इसको दूसरी तरफ है एक लीडी इन रेट यहां हमें कॉरत से मिलने वाले हैं ठीक है और आरत बहुत सब्सक्राइब कर आपको यहीं असास होगा कि जब भी किसी चीज को देखो इजिली उसके पर विश्वास मत कर लो विश्वास हमें जो है वो ऐसे अंधे होकर नहीं करना चाहिए टाइटल क्या है इस चाप्टर का क्वेश्चन आफ ट्रस कहने का मतलब क्या है हां पर थीम नोट रस्ट एनीवन विदाउट फाइंडिंग आउट अब आउट अब डाट परसन हमें किसे भी परसन की हमें जब तक डीटेल्स ना पता हो तब हमें उनके अपर भरुसा नहीं करना चाहिए लेडी इन दा हाउस प्रेटेंडड टो बी दा ओनर और होरेस ट्रेस्ट अर यह जो लेडी इन रेड है शी प्रेटेंड्स टो बी दे लेडी ऑफ दा हाउस यह प्रेटेंड करते हैं कि मैं इस घर की लेडी हूं यानि कि यह जो ओनर है मैं उसके वाइफ हूं और इसकी बातों में हमारा बुद्धू थीफ जो है वो आ जाता है यूज्वली यह थीफ यही शायद लेडी होगी शी वॉस थीफ तो वह भी एक चोर थी हुरेस को यह उसने उसके उपर बिलकुल भी शक नहीं किया ठिक है इंस्टेट उसके उपर क्या किया ट्रस्ट करा उसके ऑपर भरोसा कर लिया ठिक है question of trust सवाल था न किसका trust का तो उसने उसके उपर trust किया इसलिए यह जो trust Horace ने कर लिया lady in red के ओपर बिना कोई question करे, इसलिए इसका नाम question of trust जो है वो रखा गया है, उसने उसके ओपर कोई doubt नहीं किया, उसने सीधा उसके ओपर भरोसा कर लिया, इसलिए यहां पर title justified है, यह जो title है, title को देखे हमें बारा कुछ समझ में आ जाता है, तो यहां में समझ में आ गया कि उसने trust किया, without questioning, बिना कोई सवाल पूछे, इसलिए वो बिचारा फस गया, ठीक है, value इसमें हम लोग क्या सीखते हैं, one should not trust anyone without finding about that person, जैसे कि मैंने आपको बताये बहीं, बिना सोचे समझे, किसी पर भी भरोसा हमें नहीं करना चाहिए, अब जिस्ट क्या है, इस कहानी का सार क्या है, क्या हुआ थै? इस कहानी में? यह story है दो चोरों के बारे में, चोर चोर मुसेरे भाई, इस chapter में जो मेन चीज हम लोग पढ़ते हैं, भाई, क्या पढ़ते हैं, जिससे bro code होता है, ब्रो code का मदलब होता है, जो लड़के हैं, जो द दूसरे चोड दो का नहीं देते सब से पहले बर्विडर से मिलते हैं छंग नाम है अच्छा चल रहे हैं उसके पास दो एसिस्टन्स भी है यानि कि धंदा से चल रहा हुआ उसके अंदर एक बुरी आदत है कि वो साल में एक बार चोरी करता है इतना पैसा ही घठा कर लेता है कि जिससे वो रियर एंग्सपेंसिफ किताबें मतलब खरीद पाएं, सबके अपने अपने शौक होते हैं, उसका शौक होता है, इस लगी किताबों को पढ़ना, खरीदना, उनकी क्यूरेशन करना, यानि कि उन्हें इक ठा करना, उसका एक सीक्रेट एजन्ट है, जिससे वो किताब ही खरीदता है, यहां अब उसने बड़ी लोग होते हैं, और वाकई मी इनिसान था बुद्धु होते हैं, आपने घर की फोटो जान निकी पूरा नक्षा भी डाल देता है, मेरे घर में यहां यह, यहां वो है, साथी साथ वह यह भी बताता है, कि वहाँ एक पेंटिंग है, और उस पेंटिंग के पीछे एक सेफ है अब होरस जानबाई ने एक plan बनाया कि चलो ठीक है चोड़ी करेंगे और चोड़ी करने के लिए भी रखी हुई है वहां क्या होता है वहां पढ़े होते हैं फलार्स को देखकर क्योंकि उसरेंए फीवर देखकर फॉप संग कर वह चिंख लेती है उसे कौन ने एक यक यंठ लेडी गया जो की उसे बताती है भाई अच्छी conversation उनके बीच में एक बहुती patchें चलती है लेडी उसे कैती है कि मैं इस घर की ओनर हूँ भाई ये बंदा डर जाता है ये तो मुझे पुलिस को पकड़वा देगी लेकिन वह उसे कहती है कि चलो मेरा एक फेवर है तुमसे लोग सोच रहे थे कि मैं तो लंडन में होंगी लेकिन मैं वापस आ गई हूँ ठीक है लेकिन आज मुझे रात को उसे बुद्धू बना देती है और जो ये हॉरेस जायन भाई है जो हमेशा बहुत कियरफुल रहता था बहुत धियान रखता था हमेशा गलवस पहनता था कहीं फिंगर प्रिंट्स नी चोड़ता था उसने आज क्या किया गलवस उतारे ठीक है गलवस उतार दिये थे क्यो उतारे थे क्योंकि जब वो लेडी से बात करा था तो लेडी सिगरेट पीने लगती है अपनी सिगरेट में बहुत ना जिसे कहते हैं यह भी गुड मानर्स में आता है ठीक है एटिकेट में आता है कि कोई इस पी रहा तो उसको फिटाफिट से अपना लाइटर ओफर करें तो हॉरेस जानभाई ने फटाफट से लाइटर मांगा और लेडी को इंप्रेस करने के लिए लाइटर ऐसी उसके सामने चलाया अब उस प्रॉसस में उसने गलव उतार दे अब गलव उधार दे और गलव उतारे उतारे सेफ को तोड़ दिया ठीक है यह नाज रात को करकी चला जाता है कि अपके बाद मैं कभी नहीं करूंगा मैं अपनी चोरी की आदत को छोड़ दूंगा हुँआ के लिडियू से धंकारी होती नियुक्र पुलिस को पिता दूंगी तो कहते आज के बाद में कभी चोरी नहीं करूंगा माझम भाएडम वाच रीफ बने वाला ने जाके Zimmer को दोका दिया वह मत्हु चोर चॉर मुसेरे भाई वाली बात यहां सच नहीं क्या क्या कर सकती थी उसे कह सकती थी चलो माल लेकि चले जाते null तू रख ले आधा मैं रख लेती होरेस जानबाई about 50 years old and unmarried usually वो हमेशा ठीक रहता है लेकिन उसे कभी-कभी हे फीवर हो जाता है समर में अटाक हा जाता है हे फीवर का में था इतना भी दूद का दूला नहीं था उसे रेर और एक्समेंसिफ किताबे पसंद थी इसलिए हर साल एक तिजोरी करना करता था हर साल प्लैन करता था अब पकड़ा पकड़ा गया था बहुत साल पहले ठीक है इनाफ टो लास्वोट व 12 से इतना चोरी कर लेता था कि 12 महीने मस्त जिंदेगी कटे उसकी सीक्रेटली बॉट बॉट बॉक्स लफ्ट वे ने जिन सीक्रेटली जो है वो किताबे खरीता था उस एजंसे लेकिन बाल में बिचारा बुद्धू बन गया ठीक है लड़की की चकर में फसके जो है वो बेव और हॉरस जान भी देखता है तो वह बड़ी अच्छी उसने रेड़ ज्रेस पहनी होती है परफेक्टली फिट्स रिच वोमिन एक्सेंट परफेक्ली फिट ओर होती है वो रिच वोमिन के अटायर में यानि कि अमीर औरत के कपड़ों में एकदम जच रही होती है बिल्कु इसलिए है आउरे जान भाई फोम डूबन जाता है उसके बातों में आ जाता है कि यह तो बड़ी स्मार्ट सी लेडी है यह कहां चौर होगी इसलिए उसके ऊपर शक नहीं करता चौल और कॉल काम यानि कि बहुती शांत होती है बहुत कूल होती है ना कितनी जल्दी स्टोर बना लेती है बैठे-बैठे कहानी बनाती है कि भाई मेरे जो टूट गई है मैं कोट भूल गई हूं मुझे जूलरी चाहिए मैं इस घर की ओनर हूं उसने सुना होगा ना वह भी आई होगी चोरी करने के लिए घर में उसने देखा यार एक चोड तो अलड़ी है अब इस चो मैं ही जो है स्मार्ट बन जाती है घर की जो है उनर बन जाती हूं और इसे पसाती हूं गुड प्लैनर अ बड़ी अच्छी प्लानर होती है बच्चों इतना बढ़िया प्लान करती है कि एक मजह होए खिलाडी को दूल चटा देती है डूप the smart thief easily smart thief को easily लिए Doop कर देती है यानि कि उसे विद्धु बना देती है उसे धोगा दे देती है डिभाघ। जो है वह पीछा चुड़ा अलाएं चोरी करती खुद है पैसे बाधे betु express हमारे हरी जान पसके इनिए आप छोंन मेंसे तुसके करें नहीं है यह न्याच लाँ difficult जारगे साथ गलत हुआ ठीक है इस लेडी ने उसे अच्छा बुद्धू जो है वो बनाया बच्चो यहां पर यह क्वेश्चन आ जाता है ठीक है यह क्वेश्चन बहुत इंपोर्टन्ट है और अमंग थीव इस कंसीडर दो पॉपुलर कोड इंग्जामिन अक्वेश्चन इसस्टोरी वोवन अराउंड अर्व दिसकोड बच्चो यह कवेश्चन आया है आपकी सांप्ल पेपर में कैसे बनेंग आपके इस बार आपनी आपने संप आसे हैं बहुत Anim PER़ देखा घ्मेट जो आपको बता चलेगा किक सब्सक्रां Gaming जोता जो है आरिक है वह तो तर हो बेस्ट होगा question ठीक है तो लेकिन सीधा सीधा question नहीं होगा यहां पी देखो पूछा गया है honor among thieves honor among thieves का मतलब क्या होगा चोर-चोर मुसेरे भाई actually में इसका Hindi translation यहीं होगा कि जो चोर है मतलब कोई भी चोर को तो आप ले लो मुसेरे भाई होगा यानि की cousins होते हैं वो यानि की एक दूसरे के secret जो है वो रखते हैं एक चोर दूसरे चोर को जो है वो हमेशा मानता है जैसे मैंने बोलो ना यहां उसको एक चोर नहीं बुद्धू बनाया होता है तो यह popular code है इसको examine करो आप यह जो story इसके आसपास बुनी गई है जै हां examine करो यह story obviously इसके आसपास ही बुनी गई है usually there is a bro code usually there is a thief code usually there is a popular code honor among thieves but this cannot be seen in this story story में आपको यह बिल्कुल नहीं आ रहा होता है यहां what happens that a thief one thief dubs the other thief यहां एक thief दूसरे थीफ को डूप कर देता है उसे बुद्धू बना देता है और उसे फसादेता है ठीक है the thieves did not distribute distribute the you know जो भी उन्होंने थेफ्ट जो किया था उसको distribute करने की बजाए एक दूसरे परसन पर भी उन्होंने जो है एक थीफ ने दूसरे परसन के ओपर जो है वो सारा का सारा ब्रेम डाल दिया and one of the thief he enjoyed ठीक है she enjoyed the jewels but the other person hard to suffer ठीक है तो इसके around आप कैसे लिखोगे कैसे उसको explain करोगे मैंने आपको बता दिया है आपको लिखना है no this code was not followed ठीक है this story that was woven around here this popular code was not followed by a thief ठीक है what she does was what she does she did what she did she blamed she put the blame on other thief okay तो यह जो है आपको लिखना है इस तरह के questions जो है आपको exam में आएंगे हर अब आपका जो भी mind map होगा उसमें मैं sample paper based question जो है वो लेकर आऊंगी ठीक है sample paper के question को हम लोग discuss करेंगे आपेस में discuss करेंगे कैसे आप लोग इसे कर सकते हो फिर आप उसे attempt करेंगे ठीक है और भी value based questions को हम लोग लेकर आएंगे साहथ-साहथ में ठीक है और भी situation based questions हम लोग बना सकते हैं एंड में पिर एक दिन क्या करेंगी हम सारा सांपल पेपर के questions का solution भी आपको प्रोवाइड करेंगे ठीक है अल्री वेसे solution दिया गया है लेकिन हम लोग अलगस एक वीडियो बनाएंगे जिसमें इन सब पर याद रखने है चोर-चोर मुसेरे भाई और हरा चमकती हुई चीज सोना नहीं होती लुक्सर डिसेप्टिव लुक्स को देकर धोका मत खाना ठेक है सबसे पहले परसन को अच्छे से जान लेना फिर जाकर उन पर भरोसा करना चलिए बचों मिलते हैं नेक्स वीडियो में तो देक्यों बगाई